और अब बात कर लेते हैं रीट परीक्षा मामले की। रीट परीक्षा को लेकर मंत्री subhash garg का रिएक्शन सामने आया। बीजेपी ने मंत्री subhash garg पर आरोप लगाए। अपने ऊपर लगे आरोपों पर मंत्री subhash garg का कहना है कि एसओजी की जांच में सब कुछ साफ हो जाएगा। एसओजी सही दिशा में काम कर रही है, जांच रिपोर्ट आने के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा। गर्ग ने यह भी कहा कि राजनीतिक विरोधी ही आरोप लगा रहे हैं। खुद नेता प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने भी एसओजी जांच की तारीफ की। खुद मुख्यमंत्री ने भी कहा कि रीट भर्ती परीक्षा को दो मिनट में रद्द किया जा सकता है, लेकिन भर्ती को रद्द करना लाखों बेरोजगारों के साथ धोखा होगा। पेपर लीक कराने वाले लोगों के किन किन राजनीतिक नेताओं के साथ संपर्क है, इसकी भी जांच एसओजी कर रही है।
ऐसा लगता है कि एसओजी से एसओजी को इस बात की तह में जाना चाहिए, कहीं ये जो पेपर लीक कराने वाले और नकल का जो गिरोह है इनमें आपस में गैंगवार है, तो इस तह तक भी जाना चाहिए। और जिन लोगों ने ये तथ्य तक जो जारी है एसओजी बिल्कुल सही दिशा में काम कर रही है, खुद कटारिया जी ने इस बात को सराहा है। तो मैं तो कहना चाहूंगा कि राजनीतिक नेताओं को, विरोधियों को या जो भी बीजेपी के हमारे साथी हैं उनको इंतजार तो करें, पहले निष्कर्ष आने से पहले किसी को आरोपित कर देना, किसी की छवि को धूमिल करना, किसी की प्रतिष्ठा को हानि पहुंचाना, अगर दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
तो देखिए, सुना आपने राज्य मंत्री subhash garg को, जिन्होंने अपने ऊपर लगे जो आरोप हैं उसको लेकर सफाई दी। उन्होंने कहा कि एसओजी सही दिशा में काम कर रही है। गुलाब चंद कटारिया ने भी एसओजी जांच की तारीफ की है और मुख्यमंत्री ने भी कहा कि बख्शा नहीं जाएगा किसी को अगर संलिप्त पाया जाता है। राजनीतिक विरोधी आरोप लगा रहे हैं, ये कहना है subhash garg का। खुद मुख्यमंत्री ने भी रीट परीक्षा को दो मिनट में रद्द किया जा सकता है, ये बात कही थी, लेकिन subhash garg ये कह रहे हैं कि भर्ती को रद्द करना लाखों बेरोजगारों के साथ धोखा होगा। पेपर लीक कराने वाले लोगों के किन किन राजनीतिक नेताओं के साथ संपर्क है, इसकी भी जांच की जा रही है। तो देखिए, तमाम बातें जो आपने सुनी अभी subhash garg जो कह रहे थे अपने ऊपर लगे आरोपों को लेकर।